नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। केंद्र सरकार ने हायर सेकेंडरी के बाद सेकेंडरी और प्राइमरी स्कूल खोलने की इजाज़त दे दी है। कुछ राज्यों ने स्कूल खोलने का विचार बनाया है तो वहीं कुछ राज्यों ने अभी स्कूल बंद रखने का भी निर्णय लिया है। बता दें कि दिल्ली से सटे गाजियाबाद में 19 अक्टूबर से स्कूल खोलने को लेकर अभिभावकों की राय सामने आई है, जो कि बच्चों को स्कूल नहीं भेजना चाहते हैं। वहीं बिहार सरकार ने 15 अक्टूबर से राज्य में स्कूल और सार्वजनिक स्थल खोलने की अनुमति दे दी है। बता दें कि झारखंड सरकार ने अभिभावकों और शिक्षा जगत के लोगों से राय लेने के बाद स्कूलों को 31 अक्टूबर 2020 तक नहीं खोलने का फैसला लिया है। पूजा पंडाल के अंदर भजन और लाइटिंग की मिल सकती है छूट। दुर्गा पूजा के आयोजन को लेकर उपायुक्त छवि रंजन ने मंगलवार को समाहरणालय में शांति समिति की बैठक बुलाई। इसमें पूजा समितियों की मांगों पर गाइडलाइन में कुछ ढील देने पर विचार करने का आश्वासन जिला प्रशासन की ओर से दिया गया है। बता दें कि इसके तहत अब पंडालों को चारों ओर से घेरने की जगह मात्र तीन ओर से घेरने, पंडाल के अंदर लाइटिंग और भजन बजाने की छूट देने पर विचार करने का आश्वासन दिया गया है। यह जानकारी शांति समिति की बैठक के बाद रांची जिला दुर्गा पूजा समिति के संयोजक मुनचुन राय ने दी। शिक्षकों को सुप्रीम कोर्ट से मिली राहत, रांची में मना जश्न। देश की सर्वोच्च अदालत ने झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार और करीब अठारह हजार शिक्षकों को बड़ी राहत दी है। सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को झारखंड हाई कोर्ट के 21 सितंबर 2020 के उस फैसले पर रोक लगा दिया, जिसमें झारखंड सरकार की नियोजन नीति को निरस्त करते हुए शिक्षक बहाली की प्रक्रिया पर रोक लगा दी थी। बता दें कि इस फैसले के बाद काफी संख्या में शिक्षक रांची के मोराबादी मैदान पहुंचे और एक दूसरे को मिठाई खिलाकर जश्न मनाया। पश्चिमी सिंहभूम में महिला से सामूहिक दुष्कर्म और एक ही परिवार के नौ लोगों का किया नरसंहार। झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम जिला के मुफस्सिल थाना अंतर्गत अति पिछड़े व उग्रवाद प्रभावित हेसाबांध गांव के एक युवक ने मंगलवार देर शाम पुलिस के सामने एक बयान देकर सनसनी फैला दी। उसने पुलिस को बताया कि ग्रामीणों ने उसकी पत्नी से सामूहिक दुष्कर्म किया, उसके परिवार के नौ सदस्यों का नरसंहार भी कर दिया। बता दें कि सदर अस्पताल में भर्ती गुमदी सुरीन ने कहा कि मंगलवार सुबह डायन बिसाही का आरोप लगाकर उसके चाचा व अन्य ग्रामीणों ने मिलकर उसके पिता, मां, उसकी भाई व चार बच्चों की हत्या कर दी। साथ ही साथ उसकी पत्नी के साथ सामूहिक दुष्कर्म भी किया है। गुमला दुष्कर्म मामला। गुमला जिला स्थित चैनपुर प्रखंड के हराडीपा गांव में पांचवी कक्षा की छात्रा के साथ सामूहिक दुष्कर्म के बाद आरोपियों द्वारा जेल जाने से पहले दी गई धमकी के बाद पीड़िता एवं उसके परिवार की सुरक्षा गांव की महिलाएं कर रही है। बता दें कि शनिवार को सामूहिक दुष्कर्म हुआ था और मंगलवार को मामला उजागर हुआ था। इस घटना के बाद बुधवार को गांव की दर्जनों महिलाएं लाठी डंडा लेकर पीड़िता के परिवार की सुरक्षा प्रदान करते नजर आई। इस संबंध में ग्रामीण महिलाओं ने कहा कि अब गांव में जो भी अपराध करेगा उसे कड़ी सजा दी जाएगी। गांव की बहू बेटियां पर बुरी नजर रखने वालों को बख्शा नहीं जाएगा। महिलाओं ने कहा कि पीड़िता एवं उसके परिवार को कुछ न हो, इसका पूरा ख्याल गांव की महिला मंडल समूह रख रही है।
sarna code को लेकर आज राज्यव्यापी चक्का जाम। केंद्रीय सरना समिति एवं अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद 15 अक्टूबर 2020 राज्यव्यापी चक्का जाम का ऐलान किया है। इसको लेकर 14 अक्टूबर 2020 की पूर्व संध्या में मशाल जुलूस निकाला गया। इस दौरान केंद्रीय सरना समिति के केंद्रीय अध्यक्ष फूलचंद तिर्की ने कहा कि गुरुवार को पूरे प्रदेश में चक्का जाम रहेगा। रांची स्टेशन में नया फुट ओवरब्रिज बनेगा। अगले मार्च 2020 तक रांची स्टेशन में नया फुट ओवरब्रिज बनकर तैयार हो जाएगा। यह फुट ओवरब्रिज रांची स्टेशन के पुराने पार्किंग स्थल से लेकर दक्षिणी छोर में बनने वाले द्वितीय प्रवेश द्वार तक होगा। बता दें कि ब्रिज प्लेटफॉर्म संख्या पाँच तक जुड़ी रहेगी। साथ ही इसी ब्रिज को प्लेटफॉर्म संख्या एक और दो से भी जोड़ा जाएगा। देवघर से ग्यारह साइबर अपराधी गिरफ्तार। देवघर एसपी अश्विनी कुमार सिन्हा को मिले गुप्त सूचना के आधार पर दो अलग अलग टीमों द्वारा की गई छापेमारी में ग्यारह साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है। बता दें कि गिरफ्तार सभी अपराधियों के पास से 22 मोबाइल, 36 सिम कार्ड, 14 पासबुक, 14 ATM card, chequebook, passbook सहित तीस हजार रुपये नकद बरामद किए गए। पुलिस अधीक्षक ने बुधवार को बताया कि गिरफ्तार सभी अपराधी बैंक अधिकारी बनकर एटीएम कार्ड बंद होने की जानकारी देते हुए ओटीपी लेते थे और खाते से राशि उड़ा लेते थे। झारखंड के प्रसिद्ध सिद्धपीठ रजरप्पा मां छिन्नमस्तिका के दरबार में श्रद्धालुओं को दर्शन करने के लिए अब नए पोर्टल से बुकिंग करानी होगी। इस संबंध में डीसी संदीप सिंह ने बताया कि शारदीय नवरात्रि 17 अक्टूबर से शुरू होने वाला है। इसके मद्देनजर यहां श्रद्धालुओं की भीड़ भी बढ़ने की संभावना है। यहां आने वाले श्रद्धालु को दर्शन के लिए टोकन सिस्टम लागू किया गया है। बता दें कि रजरप्पा दर्शन ऑनलाइन टोकन प्रक्रिया के तहत राज्य सरकार द्वारा एक सुरक्षित व सुविधाजनक portal Jharkhand Darshan dot N I C dot in विकसित किया गया है। इससे पहले ऑनलाइन टोकन हेतु राजरप्पा डॉट इन साइट को बंद कर दिया गया है। 16 अक्टूबर से हर दिन 100 लर्निंग और डेढ़ सौ अस्थायी ड्राइविंग लाइसेंस बनेगा। राजधानी सहित पूरे झारखंड में 16 अक्टूबर से ड्राइविंग लाइसेंस बनाने का काम शुरू होने वाला है। इसके लिए जिला परिवहन कार्यालय ने तैयारी कर ली है। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए स्लॉट को कम किया गया है। लर्निंग और अस्थायी ड्राइविंग लाइसेंस के स्लॉट के लिए डीटीओ ने एनआईसी को पत्र भेजा है। इसमें हर दिन 100 लोगों का लर्निंग बनेगा और डेढ़ सौ लोगों का अस्थायी ड्राइविंग लाइसेंस के लिए स्लॉट तय होगा। झारखंड में 633 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से दो सौ तिरसठ, बोकारो चौवालीस, चतरा चार, देवघर सत्रह, धनबाद तीस, दुमका तीन, पूर्वी सिंहभूम उनसठ, गढ़वा आठ, गिरिडीह छः, गोड्डा आठ, गुमला सत्ताईस, हजारीबाग इक्कीस, जामताड़ा तीन, खूंटी बीस, कोडरमा बारह, लातेहार दो, लोहरदगा चौदह, पाकुड़ ग्यारह, पलामू दो, रामगढ़ बीस, साहेबगंज दो, सरायकेला बारह, सिमडेगा से बीस और पश्चिमी सिंहभूम से पच्चीस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या चौरानवे हज़ार तीन सौ उनहत्तर है, जबकि छियासी हज़ार तीन सौ सड़सठ लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ ग्यारह की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या तिहत्तर लाख पाँच हज़ार सत्तर है, जबकि तिरसठ लाख उनासी हज़ार चार सौ अट्ठाईस लोग स्वस्थ हुए और एक लाख ग्यारह हज़ार तीन सौ ग्यारह की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस सड़सठ हज़ार सात सौ इक्यानवे मिले हैं, जबकि अस्सी हज़ार पाँच सौ चौवन लोग स्वस्थ भी हुए हैं।
झारखंड में बुधवार को छह की मौत हुई है, जो धनबाद से दो, पूर्वी सिंहभूम से एक, रांची से दो, पश्चिमी सिंहभूम से एक की मौत हुई है। बुधवार को एक हजार तिरपन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची पच्चीस सौ पंचानवे, पूर्वी सिंहभूम चौदह सौ तिरपन, धनबाद दो सौ अंठावन, गिरिडीह एक सौ उनतीस, बोकारो तीन सौ दस, चतरा एक सौ उन्नीस, देवघर पचास, दुमका एक सौ चौंतीस, गढ़वा इक्यानवे, गोड्डा पचासी, गुमला एक सौ बहत्तर, हजारीबाग दो सौ बाईस, जामताड़ा एक सौ दस, खूंटी दो सौ ग्यारह, कोडरमा एक सौ छियानवे, लातेहार एक सौ चौंतीस, लोहरदगा ग्यारह, पाकुड़ चौसठ, पलामू संतावन, रामगढ़ एक सौ तैंतालीस, साहिबगंज इक्यावन, सरायकेला तीन सौ आठ, सिमडेगा पंचानवे, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ छिहत्तर मरीज। रांची विश्वविद्यालय में फाइनल ईयर की परीक्षा उनतीस से। रांची विश्वविद्यालय अंतर्गत स्नातक के तीनों संकाय के फाइनल परीक्षा की तिथि घोषित कर दी गई है। परीक्षा उनतीस अक्टूबर से शुरू होगी। बता दें कि दो सत्र में परीक्षा होगी। पहले सत्र की परीक्षा सुबह साढ़े आठ बजे से साढ़े ग्यारह तक, जबकि दूसरे सत्र की परीक्षा दो बजे से संध्या पाँच बजे तक होगी। रांची के बेड़ो प्रखंड में बीडीओ और सीओ को धमकी भरा पोस्टर। रांची के बेड़ो प्रखंड कार्यालय में धमकी भरा पोस्टर चिपकाने का मामला बुधवार को प्रकाश में आया है। बता दें कि कागज और कपड़े पर लाल रंग की स्याही से लिखे पोस्टर में कार्यालय खोलने पर बीडीओ और सीओ को जान से मारने की धमकी दी गई है। रामगढ़ जिला परिषद के नवनिर्मित मार्केटिंग कॉम्प्लेक्स का विधायक ने किया उद्घाटन। तेरहवें वित्त आयोग के तहत जिला परिषद द्वारा बनाए गए मार्केटिंग कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन विधायक ममता देवी ने किया। बुधवार को छतर मांडू में आयोजित उद्घाटन समारोह में जिला परिषद अध्यक्ष ब्रह्मदेव महतो भी मौजूद थे। बता दें कि मौके पर विधायक ममता देवी ने कही कि झारखंड सरकार के इस प्रयास से न सिर्फ कई लोगों को सीधा रोजगार मिलेगा, बल्कि मार्केटिंग कॉम्प्लेक्स के आसपास रह रहे कई लोगों को भी इसका लाभ मिलेगा। पलामू में तेजस्विनी परियोजना के तहत कार्यों की समीक्षा हुई। तेजस्विनी योजना को सिर्फ एक परियोजना समझकर नहीं, बल्कि इसे मिशन मानकर कार्य करें ताकि जिले की किशोरियों को आत्मनिर्भर बनाया जा सके। तेजस्विनी योजना सिर्फ एक परियोजना नहीं अपितु एक मिशन है जो जिलों की बालिकाओं को नई जिंदगी प्रदान करेगा। बता दें कि जिससे किशोरियों के जीवन में बड़े स्तर पर बदलाव लाया जा सकता है। बस जरूरत है हम सबको एक टीम की तरह काम करने की। उक्त बातें सहायक समाहर्ता सह प्रभारी समाज कल्याण पदाधिकारी दिलीप प्रताप सिंह शेखावत ने कही। धनबाद में कोरोना रोकथाम के लिए नुक्कड़ नाटक। धनबाद डीसी सह अध्यक्ष जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकार उमा शंकर सिंह के निर्देशानुसार बुधवार को जिला सूचना एवं जनसंपर्क कार्यालय द्वारा कोरोना वायरस के संक्रमण के रोकथाम एवं बचाव के लिए नुक्कड़ नाटक द्वारा लोगों के बीच जागरूकता अभियान चलाया गया। बता दें कि इस अवसर पर आरोही नाटक मंच, पुटकी एवं कला निकेतन के कलाकारों द्वारा लोगों को घरों से बाहर निकलने समय मास्क लगाना, बारंबार अपने हाथों को धोना, शारीरिक दूरी का पालन करना तथा अपनी और परिवार की सुरक्षा के लिए कोरोना जांच कराने के लिए जागरूक किया गया।
रिटायर कर्मियों को आधे वेतन पर रख सकेगी कोल कंपनियाँ। अनिवार्य प्रकृति के काम के लिए कोयला कंपनी दो साल के लिए रिटायर कर्मियों की सेवा ले सकती है। कई शर्तों के साथ कोल इंडिया एफडी ने स्वीकृति दी है। ऐसे कर्मियों को एक एक साल के लिए दो टर्म की सेवा ली जा सकती है। रोमांचक होगा दुमका विधानसभा चुनाव। दुमका विधानसभा उपचुनाव बेहद रोमांचक होने जा रहा है। यहाँ झामुमो के गठबंधन प्रत्याशी बसंत सोरेन और भाजपा से एनडीए प्रत्याशी पूर्व मंत्री लुइस मरांडी के बीच सीधी टक्कर होने की उम्मीद है। बता दें कि दोनों प्रत्याशियों ने नामांकन करने के साथ अपना प्रचार अभियान भी तेज कर लिया है। झारखंड के गढ़वा जिला के कांडी थाना क्षेत्र के डुमरसोता गाँव में बुधवार सुबह सेप्टिक टैंक में उतरे चार मजदूरों की दम घुटने से मौत हो गई। घटना के बाद ग्रामीण और मजदूरों के परिजन उग्र हुए और मुआवजा की मांग को लेकर सड़क जाम कर दिया। बताया जाता है कि कांडी थाना के समीप दुबे के मकान के पास शौचालय की टंकी का सेटरिंग निकालने के दौरान चार मजदूरों की मौत हुई है। दुमका उपचुनाव में सुरक्षा के होंगे कड़े इंतजाम। दुमका विधानसभा उपचुनाव को लेकर एसपी कार्यालय में एसपी अंबर लाकड़ा ने पुलिस पदाधिकारियों के साथ बैठक आयोजित की। बैठक में सभी अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी, पुलिस उपाधीक्षक एवं थाना प्रभारी उपस्थित हुए। बैठक को संबोधित करते हुए एसपी लाकड़ा ने बुधवार को कहा कि सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम होंगे। इसके लिए सभी पदाधिकारियों को विशेष दिशा निर्देश दिए गए हैं। एसपी लकड़ा ने बताया कि सुरक्षा की दृष्टि से मतदान के दिन विशेष मूवमेंट प्लान तैयार किया जाएगा। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। कल से आपको 25 खबरें मिलते रहेंगे। तो यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.